दोस्तों, यदि आप अभी तक एंड्रॉइड फ़ोन यूज़ कर रहे थे और यहाँ पर अभी आप स्विच हो रहे हो आईफोन में, यानी आईफोन का आपका कोई भी फ़ोन हो सकता है, iphone 14 हो सकता है, 15 हो सकता है, यहाँ पे 12 भी हो सकता है, 11 कोई भी फ़ोन हो सकता है। और यहाँ पर जैसे आप नया फ़ोन को मंगाते हो तो यहाँ पे आपको कुछ सेटअप करना होता है। एंड्रॉइड में आपको कुछ नहीं करना होता है। एंड्रॉइड में आप दस मिनट में यहाँ पर सारी चीज़ें सब कुछ कर लोगे, ईमेल आईडी वगैरह सब कुछ बना लो। लेकिन यहाँ पर अगर आईफोन आप परचेज किए हो तो यहाँ कम से कम तीस मिनट का तो टाइम आपको जाता ही है आपको फुल सेटअप करने में। तो आज कुछ हम बात करने वाले हैं, यहाँ पर हम ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे क्योंकि हमको भी समय लगा था, लेकिन आज कुछ हम बहुत सिंपल तरीके से आपको बताएंगे कैसे आप अपने फ़ोन को, जो आपका एप्पल फ़ोन आपने फ़ोन परचेज किया हुआ है उसको कैसे आप फुल सेटअप कर सकते हो। बहुत सिंपल तरीके से आपको बताने की कोशिश करूँगा क्योंकि ये मेरा फर्स्ट डिवाइस मेरा भी है, तो मेरा भी पहला एक्सपीरियंस है। लेकिन यहाँ पे मैंने इससे पहले भी एप्पल के जो फ़ोन है मैंने खुद तो पर्सनली यूज़ नहीं किया था, दूसरों का मैंने सेटअप किया हुआ था। तो यहाँ पर आज मैं अपना खुद का फ़ोन जो है उसको यहाँ पर आपको करके दिखाऊंगी कैसे सब चीज़ सेटअप किया जाता है ए टू जेड। यहाँ पर आपको अगर सीखना है तो इस वीडियो को देख के सीख सकते हो। मतलब सीखना का मतलब ये होता है कि बहुत से लोग होते हैं जिनको प्रॉब्लम आती है। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि यहाँ पर ये आपका एंड्रॉयड में जो चीज़ें हैं आप बहुत आसानी से कर सकते हो। मुझे यहाँ भी 20 मिनट एक्स्ट्रा टाइम लग गया यहाँ पर अपनी एप्पल की आईडी ही क्रिएट करने में, क्योंकि यहाँ पर सिक्योरिटी का बहुत कम मसला होता है। मतलब एंड्रॉयड में अगर आप थोड़ा भी कुछ चीज़ें कर देते हो तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन यहाँ पर अगर एप्पल में आप जाओगे यानी आईफोन में अगर अपनी जो आईडी बनाओगे तो वहाँ पर अगर आपका एक भी मिस्टेक हो जाता है, अगर आप इसे आप पासवर्ड बना रहे हो तो पासवर्ड अगर जब तक स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तब तक आपकी आईडी नहीं बनती है। तो मतलब कहने का ये है कि यहाँ पर एंड्रॉइड में आप बहुत आसान तरीके से सिंपल से अपने फ़ोन को सेटअप कर लेते हो, लेकिन यहाँ पे आईफोन में आप नहीं कर सकते। तो यहाँ पे कैसे करना है आज से वीडियो बात करेंगे। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना। यहाँ पर आपको इस वीडियो से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हम अपने मोबाइल पे आ चुके हैं और यहाँ पर देखिए ये हमारा आईफोन और यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, जो आपको मैं सिंपल स्टेप्स बताऊंगा। अगर आप इससे पहले आपने कभी भी आईफोन यूज़ नहीं किया है तो इस वीडियो को आप देखकर समझ जाओगे। तो देखिए यहाँ पे कुछ आपका फ़ोन ऐसा होगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर एक बटन दिया है पावर बटन, आपको इसको प्रेस करना है और यहाँ पर साइड में देख सकते हो दो बटन है, वॉल्यूम अप का और डाउन का और साथ में साइलेंट का। तो आपको क्या करना है, इस बटन को प्रेस करना है। जैसे आप ये बटन देख पा रहे हैं, आपको यहाँ पर थोड़ी देर प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करेंगे, जैसे ही आप यहाँ पे देख सकते हो कि लोगो बन जाएगा। तो यहाँ को तब तक आपको प्रेस करना है जैसे लोगो बन जाता है। और उसके बाद आपको क्या करना है, फर्स्टली आपको यही करना है, जैसे आपका यहाँ पे लोगो बनने लगे तो आप यहाँ पे बटन को छोड़ देना। और उसके बाद देखिए क्या करना है, जैसे आप यहाँ पे इसको करोगे तो आपकी स्क्रीन कैस कुछ ऐसी ओपन होगी और select your country and region होगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए, आप अपनी कंट्री को सेलेक्ट कर लेना। तो यहाँ पर देखिए हमारी इंडिया कंट्री है, तो यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं। आप यहाँ पर अपनी इंडिया कंट्री को सेलेक्ट करना और यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना है। और उसके बाद देखिए क्या करना है, ऐसा कुछ आएगा क्योंकि स्टार्ट का ऑप्शन और सेटअप यहाँ पे मैनुअली का ऑप्शन, जैसे आप सकते हो। तो यहाँ पर आपको ऐसे जाना है और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको इसको अपने वाईफाई से किसी कनेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको अपना आईफोन को एक्टिवेट करना है, उसके बाद अपनी Apple id बनानी है। तो आपको वहाँ पर पहले अपना वाईफाई से क्लिक कर लेना है, उसके बाद यहाँ पर आगे बढ़ना है। और जैसे आप यहाँ पर बढ़ेंगे तो आपको फेस आईडी, तो यहाँ पर देख सकते हो फेस आईडी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पर देखिए क्या करना है, आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपल से इस पर क्लिक कर देना है। देखिए फेस आईडी सबसे पहले बनाएंगे, उसके बाद यहाँ पर देखिए यहाँ पर गेट स्टार्टेड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। देखिए आपको यहाँ पर कुछ ऐसा आ जाएगा। तो यहाँ पर आप अपने फोटो को मूव करना है आगे, लेफ्ट राइट अप डाउन, यहाँ पर आपको चारों तरफ अपना सर को हिलाते रहना है जिससे आपकी फेस आईडी यहाँ पे बन जाए। और यहाँ पर देखिए आईफोन में ये भी ऑप्शन है, जैसे आप सकते हो ये आपको बताएगा भी कि किधर आपको कैसे फेस मूव करना है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप फेस, जैसे आप फेस मास्क लगाते हैं तो यहाँ पर फेस आईडी लगाना चाहते हैं तो आप मास्क लगा के भी कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो सेटअप, यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, आप मास्क लगा भी कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे इसको सेटअप लेटर कर देते हैं, मतलब इसको बाद में सेट करेंगे। तो यहाँ पर सिंपल ऐसे करना है, उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर ऐप्स एंड डाटा का ऑप्शन मिलेगा, तो अब ये ऑप्शन इसलिए होता है कि मान लीजिए अगर आप कोई डाटा ट्रांसफर करना चाहते हो इस फोन में तो यहाँ पर कर सकते हो, नहीं तो सिंपल से अगर आपका नया फोन है, आपको डाटा वगैरह ट्रांसफर नहीं करना है तो सबसे लास्ट वाला ऑप्शन जैसे आप देख सकते हो don't transfer apps and data, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, अपनी Apple id बना लेनी है। तो यहाँ पर आपका नया फ़ोन है तो आपको सिंपल से ऊपर क्लिक करना है Apple id पे और यहाँ पर create a free Apple ID, तो आपको यहाँ पे दूसरा वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। अगर आपकी पहले से है तो आप वो आईडी बना सकते, मतलब डाल सकते हैं, नहीं तो create a free Apple ID पे क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो first name and last name. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डाल देना है। फर्स्ट नेम लास्ट नेम क्या होता है मेरे चैनल पर ऑलरेडी वीडियो है, आप जाके वहाँ देख सकते हो। और यहाँ पर उसके बाद क्या करना है, आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। नाम डालने के बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर सिंपल से यूज़ फ़ोन नंबर, उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यूज़ फ़ोन नंबर पे क्लिक कर देना और यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है चलतू कंडीशन में जो है आप वहाँ पर वो नंबर डाल देंगे। और हो सके तो जिस जो फ़ोन में आप ये सिम डालने वाले हैं उसी नंबर को डालिएगा। और यहाँ पर सिंपल से वेरिफिकेशन के लिए कोड आएगा, तो यहाँ पर आप कोड को आपको यहाँ पर डाल देना है। प्रोसीजर बहुत यहाँ पर लंबा है तो इस वीडियो को आप पूरा देखना, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो यहाँ पर आप वेरिफिकेशन कोड आएगा, इसको डालने के बाद थोड़ा वेट करना पड़ेगा। देखिए Apple id password, आपकी Apple id बन चुकी है, अब उसका पासवर्ड बनाना है। और यहाँ पर पासवर्ड बनाने में बहुत समस्या आती है दोस्तों। यहाँ पर एंड्रॉयड में तो आप कोई भी पासवर्ड बना देते हो, लेकिन यहाँ पर बहुत ध्यान देखना है, यहाँ पे बहुत ध्यान रखना है। ध्यान इसलिए रखना है कि यहाँ पर देखिए क्या करना है, आपको सबसे पहले कैपिटल में चीज़ें डालनी है, चाहे आप जो भी डालें पहले कैपिटल में डालेंगे। यहाँ पर आप उसके बाद यहाँ पर कुछ स्पेशल कीवर्ड्स डालेंगे, कोई एक लोअर केस में डाल दीजिएगा। और यहाँ पर आप अपना नाम नहीं डालेंगे, मतलब नहीं तो ये नहीं लेगा, आपको यहाँ पर अपना नाम नहीं डालना है, सिंपल से अंक डालिएगा, ना ही आपका नाम लेगा ना ही डेट ऑफ बर्थ लेगा। जो आप एक इस बार इसमें मतलब पहले Apple id में जो चीज़ डाल चुके हैं वो पासवर्ड में नहीं लेगा, आपको यहाँ से कुछ नया ही डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर अपना एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना लीजिएगा, अगर पासवर्ड स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो ये नहीं, यहाँ पर इसको बनाने में जरूर ध्यान देना है आपको। और यहाँ पर जैसे बन जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो कंटिन्यू का ऑप्शन आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे ना दोस्तों, कंटिन्यू जैसे बन जाए, जैसे आप जो भी पासवर्ड बनाओ उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, थोड़ा यहाँ पे आपको वेट करना पड़ेगा। और यहाँ पर आपका जो आईडी है ये थोड़ा समय लेता है। जैसे आप विंडोज़ को अपने जैसे फर्स्ट टाइम वो करते हो तो वहाँ पर आपको अपना विंडोज़ को एक्टिवेट करना पड़ता है, सेम वैसे यहाँ आपको एक्टिवेट करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर देखिए terms and terms and condition के लिए आपको यहाँ पर एग्री का ऑप्शन इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर देखिए ऊपर एक ऑप्शन जैसे देख सकते हो टर्म्स एंड कंडीशन, ये आपके ईमेल में आएंगी, तो यहाँ पर आपको ईमेल डालना पड़ेगा, तो आप अपना ईमेल एड्रेस डाल दीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ पे सिंपल से क्या करते हैं, अपना जो ईमेल एड्रेस होता है वो डाल देते हैं। तो आप भी अपना ईमेल एड्रेस डाल दीजिएगा और यहाँ पर कोशिश करिएगा कि जब आपका ईमेल एड्रेस हो वैलिड हो और जिसको आप यूज़ करते हो, क्योंकि क्या होता है कि बहुत से लोग बहुत सारे ईमेल आईडी रखते हैं, उसके बाद यूज़ करने के बाद काम नहीं होता तो वो फेंक देते हैं, मतलब यूज़ नहीं करते, बाहर बार बना लेते हैं। तो यहाँ पर आप वो ईमेल आईडी डालनी है जो आप हमेशा यूज़ करते हैं, जिससे आपकी टर्म एंड कंडीशन आए, क्योंकि यहीं से आपकी जो है वारंटी यहाँ से मिलेगी आपको, ठीक है। तो यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन आएगी, तो कहने का मतलब है कि इस ईमेल का आपका चलतू जो ईमेल हो चलता हो, जिसको हमेशा यूज़ करते हो, आपको वो ईमेल आईडी डाल देनी है। उसके बाद ईमेल आईडी डालने के बाद थोड़ा वेट करना है और यहाँ पर देख सकते हो ऊपर जैसे आप देख सकते हो सेंड का ऑप्शन, ऊपर आप देख पा रहे हो कि सेंड का ऑप्शन, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। थोड़ी देर आपको फिर से वेट करना है और वेट करने के बाद जैसे आप देख सकते हो टर्म्स एंड कंडीशन एग्री के ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, जैसे देख सकते हो आपको थोड़ा यहाँ पे वेट करना पड़ेगा, तो चलिए वेट कर लेते हैं।
और जैसे आप यहाँ पे ऊपर देख पा रहे होंगे iOS terms and condition, iCloud terms and condition, ये सब टर्म्स एंड कंडीशन जो है आपको इनको पढ़ लेना है, वारंटी वगैरह सब पढ़ लेना है। उसके बाद एग्री एग्री पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे सारी चीज़ें स्टेप पढ़ने के बाद क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो अपडेटिंग आई क्लाउड सेटिंग्स, तो यहाँ पर ये ऑप्शन आएगा। थोड़ा टाइम लगता है दोस्तों इसमें। और उसके बाद देखिए यहाँ पर आ रहा है अपडेट your iPhone automatically, तो ये ऑप्शन को आप चाहें तो ऑन कर सकते हैं, नहीं तो इसको नहीं करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे अपडेट ऑटोमेटिक होते रहेगा तो आपको फीचर्स में चेंज आएगा। तो यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। लोकेशन, लोकेशन सर्विस पूछेगा, तो आप चाहें तो अपनी लोकेशन को एक्यूरेट रख सकते हैं, यहाँ पे लोकेशन ऑन रख सकते हैं। इससे ये होगा कि भाई आपकी जो है इसमें एक फीचर भी होता है लोकेशन आईफोन में कि आपका जो फ़ोन है उसमें हमेशा जो है अगर आपका फ़ोन गिर भी जाए तभी लोकेशन ऑन रहता है। तो ये चीज़ आप बाद में भी कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको ऑन रख सकते हैं, नहीं तो आप बंद कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आप इसको बाद में सेट कर सकते हैं, तो हम इसको सेटअप लेटर करेंगे और यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए सेम ये विंडोज़ की तरीके जैसे विंडोज़ आपको एक्टिवेट करना पड़ता है, जैसे आप नया खरीदते हैं तो सेम वैसे यहाँ पर आप नया लिए हैं तो आपको आईफोन एक्टिवेट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ आप चाहें तो आप कंटिन्यू भी कर दे सकते हैं, नहीं तो आप सेटअप लेटर भी कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे कंटिन्यू भी कर देते हैं, आप इसको पूरा पढ़ लीजिएगा और I think इसको आप कर सकते हैं कंटिन्यू, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो है सब चीज़ें सिक्योर हैं। कुछ चीज़ें आप जैसे पर्सनल पर्सनलाइज होती हैं तो आप उनको बंद भी कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए सीरी का ऑप्शन आ रहा है, तो चाहें तो आप सीरी को यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आवाज़ का तरीका बताएगा कि कौन आप बोलेगा, तो यहाँ पर आप एक या दो जो है, क्योंकि इनका एक सिंपल होता है, थोड़ा लेडीज़ में बोलता है एक जेंट्स में, तो आप यहाँ पे जिसको चाहें उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर वन वाले को सेलेक्ट कर देंगे और यहाँ पर जैसे आप देख सकते हो नेक्स्ट का ऑप्शन होगा, तो हम यहाँ पर उसको सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं।
यहाँ पर आपको हे सीरी बोलना पड़ेगा, आप ये बोल दीजिएगा, वो अपने आप ऑटोमेटिक रिकग्नाइज कर लेगा। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा वेट करना है, से हेरी हे सीरी कह दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा आपको वेट करना है और उसके बाद अगर नहीं सुनता है तो आपको एक दो बार यहाँ पे ट्राई करना पड़ेगा। और यहाँ पे देख सकते हो ये ऑप्शन भी है सेटअप लेटर का, तो आप इस पर भी सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे ऐसे देख सकते हो कंटिन्यू, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे शेयर आईडी तो आप इसको यहाँ पे मतलब जो है वो मत करिएगा एक्सेप्ट, और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना स्क्रीन टाइम पे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपको पूछेगा और ये सब चीज़ें बाद में, कुछ चीज़ें आप बाद में भी चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद जैसे आप देख सकते हो शेयर विथ your मतलब आप एनालिटिक्स आप शेयर करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे डोंट अलाउ कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे थीम्स पूछेगा कि आप कौन सी थीम लगाना चाहते हैं, यहाँ पे डार्क या लाइट, तो यहाँ पे सिंपल से लाइट ले रहने देंगे। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो ऑप्शन आएगा डिस्प्ले जूम का, तो फिर यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। आप इसको बाद इन चीज़ों को तो आप बाद में भी कस्टमाइज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और उसके बाद फिर से आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप देख सकते हो वेलकम टू आईफोन ये लिख के आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपका फ़ोन जो डिवाइस है वो यहाँ हो चुका है रेडी। और देख सकते हो इसको थोड़ा सा आपको यहाँ पर नीचे लाना है अपना फिंगर, उसके बाद यहाँ से इसको ऊपर कर देना है। और यहाँ पर देख सकते हो वेलकम टू आईफोन। अब यहाँ से आपका फ़ोन चालू हो। दोस्तों ये था पूरा आईफोन को अपना एक्टिवेट करने का तरीका। I think आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना।